नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं RAM-RAHIM series की एक और धमाकेदार comics AAFAT KE PUTLE। अब तक हमने देखा कि एक खतरनाक चीनी मुजरिम फोमांचो विश्व भर के भयानक एवं छठे हुए मुजरिमों को काले टापू में एकत्रित करता है, जहां वह विश्व को फतह करने के लिए असंख्य उच्च कोटि के वैज्ञानिकों से तरह-तरह के भयानक आविष्कार भी करवाता है। उन सभी वैज्ञानिकों को या तो उसने अपहरण किया होता है या फिर उन्हें दौलत के बल पर खरीदा होता है। उन्हीं वैज्ञानिकों की तरह जब वह भारत के एक बड़े वैज्ञानिक प्रोफेसर घोष का भी अपहरण करवाता है तो भारत की बाल सीक्रेट सर्विस के चीफ मिस्टर मुखर्जी अपने विभाग के दो होनहार बालक RAM-RAHIM को काले टापू पर प्रोफेसर घोष को छुड़ाने और फोमांचू को समाप्त करने के लिए भेजते हैं। RAM-RAHIM काले टापू पर पहुंचकर भयानक तबाही मचाते हैं और फोमांचू के कई वफादार सैनिकों को मौत के घाट उतार देते हैं। तब फोमांचू अपने विश्वस्त सैनिक ऑफिसर कर्नल डॉन को उन्हें जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए भेजता है। कर्नल डॉन अपने चुने हुए कुछ विश्वस्त आदमियों के साथ लड़ाई के आधुनिक सामान से लैस हेलीकॉप्टरों द्वारा उन्हें जा घेरता है, लेकिन बहादुर एवं जाबाज RAM-RAHIM उसे उसके हेलीकॉप्टर सहित नष्ट कर देते हैं और उन दोनों हेलीकॉप्टरों तक किसी तरह पहुंच पाने में सफल हो जाते हैं, जिनमें अन्य सैनिक वहां पर आए होते हैं। फिर वे उन दोनों में से एक हेलीकॉप्टर पर कब्जा करने के लिए उनके निकट खड़े दो सैनिकों पर अपनी गनों से निशाना साधते हैं। अब आगे। दूसरे ही पल RAM-RAHIM के हाथों में थमी गनें एक साथ गरज उठी। दोनों का निशाना अचूक था। दोनों सिपाही किसी कटे वृक्ष के समान धरती पर लुढ़क कर शांत हो गए। RAM-RAHIM पूरी शक्ति से हेलीकॉप्टरों की ओर दौड़ पड़े। राम ने कहा, रहीम तुम पायलट सीट संभालो, तब तक मैं दूसरे हेलीकॉप्टर में टाइम बम फिट करता हूँ ताकि अन्य सैनिक हमारा पीछा न कर सके। रहीम ने कहा, ओके। फिर रहीम लपक कर एक हेलीकॉप्टर पर चढ़ गया और राम अपनी जेब से एक शक्तिशाली टाइम बम निकाल दूसरे हेलीकॉप्टर के पैड पर सेट करने लगा। रहीम ने कहा, जल्दी करो राम, गोलियों की आवाज़ सुनकर सैनिक यहाँ आते ही होंगे। राम बोला, बस एक मिनट, तुम इंजन स्टार्ट रखो। उधर पेड़ों के झुरमटों में RAM-RAHIM को तलाश करते अन्य सैनिक गोली चलने की आवाज़ को सुनकर चौंके। मेजर कुंग ने कहा, फायरिंग हेलीकॉप्टरों की ओर से हुई है, शायद जासूस छोकरे वहीं हैं, जल्दी चलो। लेकिन मेजर कुंग के साथ साथ अन्य सैनिकों के वहां पहुंचने से पहले ही राम दूसरे हेलीकॉप्टर में टाइम बम फिट करने के पश्चात सकुशल रहीम के बराबर वाली सीट पर पहुंच चुका था। राम ने कहा, वो देखो रहीम, सैनिक आ पहुंचे हैं, जल्दी से हेलीकॉप्टर ऊपर उठाओ। रहीम बोला, आने दो, अब वे हमें नहीं पा सकेंगे। हेलीकॉप्टर में बैठ RAM-RAHIM को हाथ से निकलते देख मेजर कुंग क्रोध से चीख उठा, बच कर न जाने पाए, फायर। फिर मेजर कुंग सहित सभी सैनिकों ने RAM-RAHIM के हेलीकॉप्टर पर बेतहाशा फायरिंग आरंभ कर दी।
लेकिन कुशल पायलट रहीम हेलीकॉप्टर को उनकी फायरिंग रेंज से निकालकर आकाश की ऊंचाइयों में ले जाने में सफल हो गया। मेजर कुंग ने कहा, उफ, हाथ से निकले जा रहे हैं, जल्दी करो, दूसरे हेलीकॉप्टर में सवार हो जाओ। हमें उन्हें किसी भी कीमत पर हाथ से निकलकर जाने नहीं देना है, वरना हम सबकी खैर नहीं। शीघ्र ही कुंग सहित जितने सैनिक उस हेलीकॉप्टर में आ सकते थे सवार हुए और पायलट ने उसे उड़ाते हुए RAM-RAHIM के हेलीकॉप्टर के पीछे लगा दिया। रहीम ने कहा, राम भैया, वे हमारा पीछा कर रहे हैं। रहीम बोला, हाँ, लेकिन उन मूर्खों को अपने अंजाम का पता नहीं है। टाइम बम फटने में अब केवल तीन सेकंड ही बचे हैं। और ठीक तीन सेकंड बाद रहीम ने कहा, वो मारा, वे सभी गए काम से। मेजर कुंग के साथ साथ अन्य सभी सैनिकों के भी हेलीकॉप्टर के साथ ही परखच्चे उड़ गए। राम ने कहा, रहीम, तुम हेलीकॉप्टर को उस दिशा में ले चलो, कोई उचित एवं सुरक्षित स्थान देखकर लैंड करेंगे। ज़्यादा समय तक हेलीकॉप्टर में सफ़र करना खतरे से खाली नहीं है। और रहीम ने हेलीकॉप्टर का रुख राम की बताई दिशा की ओर कर दिया। कुछ ही देर बाद उनका हेलीकॉप्टर एक जंगल के ऊपर से गुजरा। रहीम ने कहा, राम भैया, मेरे विचार से इस जंगल से अधिक सुरक्षित और उपयुक्त स्थान हमें छुपने के लिए अन्य कहीं नहीं मिलेगा। राम ने कहा, ठीक कहते हो, लेकिन हेलीकॉप्टर को उतारने के लिए समतल स्थान की ज़रूरत है। तुम हेलीकॉप्टर नीचे करो, मैं देखता हूँ शायद कोई समतल स्थान दिखाई दे जाए। कहने के साथ ही रहीम ने हेलीकॉप्टर की गति धीमी कर दी और उसे नीचे उतारने के प्रयत्न में लग गया। शीघ्र ही राम बोला, रहीम, वह देखो, एक छोटा सा समतल स्थान है। हेलीकॉप्टर को थोड़ी सी सावधानी और चेष्टा के साथ वहां उतारा जा सकता है। रहीम बोला, हम्म, मुश्किल है, लेकिन फिर भी कोशिश करता हूँ। और रहीम काफ़ी सावधानी बरतते हुए पेड़ों के मध्य से हेलीकॉप्टर को उस समतल स्थान पर उतारने में सफल हो गया। राम ने कहा, मेरे विचार से यहाँ आसानी से कोई हमारे हेलीकॉप्टर को नहीं देख पाएगा। रहीम बोला, हाँ, लेकिन मैं तो इस समय यहाँ के सम्राट फोमांचू के बारे में सोच रहा हूँ। जब उसे इन सब घटनाओं की सूचना मिलेगी तो वह अपना सिर पीट लेगा। राम ने कहा, परंतु यह भी मत भूलो रहीम कि वह अब हमारी खोज में टापू का चप्पा चप्पा छान मारेगा और हमें समाप्त करने के लिए हर संभव कोशिश करेगा। रहीम बोला, अब जब ओखली में सिर दे ही दिया है तो मूसलों का क्या डर, चलो कहीं बैठकर कुछ खा पी लें और आसपास के स्थान का निरीक्षण भी कर लें। उधर फोमांचू के महल में फोमांचू ने कहा, क्या कहा? बहुत से सैनिकों के साथ साथ कर्नल डॉन और मेजर कुंग को भी उन दोनों छोकरों ने मौत के घाट उतार दिया। कैप्टन स्कॉट ने कहा, हाँ महामहिम, यही नहीं बल्कि वे हमारा एक सैनिक हेलीकॉप्टर भी ले उड़े हैं। प्राप्त सूचनाओं के अनुसार उन्हें दक्षिण के जंगलों की ओर जाते देखा गया है।
फोमांचो ने कहा, हम्म, इसका मतलब यह हुआ कि वे छोकरे उतने साधारण नहीं जितना कि हम उन्हें समझ रहे थे। अब उन्हें पकड़ने का काम बुलडॉग को ही सौंपना होगा। जाओ, मिस्टर डॉग को तुरंत हमारे पास भेजो। कैप्टन स्कॉट ने कहा, जो आज्ञा महामहिम। फोमांचो ने कहा, और सुनो स्कॉट, किले के आसपास और भीतर सैनिकों की चौकसी और बढ़ा दो, विशेषकर प्रोफेसर घोष की प्रयोगशाला पर। इस संबंध में हम किसी भी प्रकार की लापरवाही सहन नहीं करेंगे। और स्कॉट सिर झुकाकर कमरे से बाहर निकल गया। कुछ देर बाद ही स्कॉट की सूचना पर काले टापू के सबसे भयंकर इंसान बुलडॉग ने कमरे के भीतर प्रवेश किया। वह फोमांचू की सीक्रेट फोर्स का चीफ था। बुलडॉग ने कहा, महामहिम की जय हो, आपने मुझे याद किया सिनूर? फोमांचू ने कहा, हाँ कमांडर बुल, मैंने तुम्हें भारत से यहाँ आने वाले दो जासूस छोकरों के विषय में बातचीत करने के लिए बुलाया है। अब तक की तमाम घटनाओं के साथ तुम्हें यह भी मालूम होगा कि वे दोनों हरामी छोकरे हमें कितना नुकसान पहुंचा चुके हैं। कमांडर बुलडॉग ने कहा, जानता हूं महामहिम, ज़रूरत से ज़्यादा खतरनाक साबित हुए हैं वे दोनों छोकरे। फोमांचो ने कहा, बिल्कुल, और इसलिए मैं चाहता हूं कि अब उन्हें और कोई मौका दिए बिना तुरंत समाप्त कर दिया जाए, वरना वे आज़ादी से घूमते हुए इसी तरह तबाही मचाते रहे तो मुझे डर है कि न केवल एक दिन पूरे टापू को नष्ट करके वे प्रोफेसर घोष को ले उड़ेंगे, बल्कि मेरी वर्षों की मेहनत और ख्वाबों पर भी पानी फेर देंगे। कमांडर बुलडॉग ने कहा, परंतु महामहिम, उन्हें पकड़ने और समाप्त करने का कार्यभार तो आपने कर्नल डॉन को सौंपा हुआ था, क्या कर रहा है वह? फोमांचो ने कहा, कर्नल डॉन और मेजर कुंग उन दोनों छोकरों द्वारा मारे जा चुके हैं कमांडर। कमांडर बुलडॉग चौंक कर बुरी तरह उछल पड़ा और बोला, व्हाट? कर्नल डॉग और मेजर कुंग मारे जा चुके हैं? फोमांचो ने कहा, हाँ, इसलिए उन कुत्तों को समाप्त करने के लिए मुझे तुम्हें बुलाना पड़ा है। मैं चाहता हूँ अब तुम ही निपटो उनसे। पल भर तक तो बुलडॉग सकते की सी हालत में खड़ा रहा, लेकिन दूसरे ही पल क्रोध से उसकी आंखों से चिंगारियां सी फूटने लगी और वह बोला, वे कुत्ते अब मेरे हाथों नहीं बचेंगे महामहिम, मुझे आज्ञा दीजिए, मैं तुरंत उनकी खोजबीन आरंभ करता हूँ। फोमांचो ने कहा, प्राप्त सूचनाओं के अनुसार वे हेलीकॉप्टर सहित दक्षिण के कोबरा जंगल की ओर जाते देखे गए हैं। मुझे विश्वास है कि वे छुपने के लिए उसी जंगल में उतरेंगे। कमांडर बुलडॉग ने कहा, पाताल में ही क्यों ना छुप जाएं महामहिम, वे दोनों 24 घंटे के भीतर भीतर जिंदा या मुर्दा आपके सामने होंगे। फोमांचो बोला, गुड, अब तुम जा सकते हो। कुछ ही देर बाद किले से एक विशाल सैनिक काफिला बुलडॉग के नेतृत्व में दक्षिण के कोबरा जंगल की ओर रवाना हुआ। उस काफिले में थल सेना भी थी और हवाई सेना भी।
लगभग आधे घंटे के सफ़र के पश्चात उस काफिले ने कोबरा के जंगल को चारों ओर से जा घेरा। कमांडर बुलडॉग ने कहा, सुनो शैकी, तुम ट्रांसमीटर द्वारा इस ऑपरेशन के air force in charge mister Donald से संपर्क स्थापित करो और उन्हें मेरी ओर से निर्देश दो कि छाताधारी सैनिक नीचे जंप करें। उधर चारों ओर से आती तेज थरथराहट की आवाज़ सुनकर भोजन करते RAM-RAHIM चौंक उठे। राम ने कहा, खतरा। रहीम बोला, ओह, यह आवाज़ें कैसी है? राम बोला, जरूर सैनिक हमारी खोजबीन करते हुए यहाँ तक आ पहुँचे हैं। रहीम ने कहा, तब तो हमें तुरंत अपने हेलीकॉप्टर में पहुँचना चाहिए। दोनों दौड़ते हुए अपने हेलीकॉप्टर के निकट पहुँचे। रहीम ने कहा, राम भैया, वह देखो। तभी आकाश में मंडराते अन्य असंख्य विमानों ने अनगिनत छाताधारी सैनिकों को बाहर उगल दिया। राम बोला, मारे गए छाताधारी सैनिक। रहीम ने कहा, लगता है इस बार फोमांचू ने हमें समाप्त करने के लिए कोई कसर नहीं रख छोड़ी। जरूर जंगल के बाहर भी सैनिक घेरा डाल चुके होंगे। रहीम ने कहा, सोचने विचारने में समय नष्ट मत करो राम, हेलीकॉप्टर लेकर निकल चलते हैं। यहाँ से बच निकलने का केवल यही उपाय है। राम बोला, कैसी बचकानी बात कर रहे हो, जानते नहीं ऊपर लड़ाकू विमान है, वे हेलीकॉप्टर को देखते ही नष्ट कर देंगे। रहीम ने कहा, ओह, यह तो मैंने सोचा ही नहीं था, लेकिन अब क्या करें? राम बोला, यहाँ से बच निकलने का केवल एक ही उपाय है, पश्चिम की ओर से इस जंगल को जल्द से जल्द पार कर समुद्र तट पर पहुँचा जाए। मुझे विश्वास है उस तरफ सैनिकों ने घेरा नहीं डाला होगा। समुद्र में पहुंचकर हम विमानों के आक्रमण से भी बच सकते हैं। रहीम ने कहा, ओह, तो फिर जल्दी चलो, छाताधारी सैनिक नीचे पहुंचने ही वाले हैं। दूसरे ही क्षण दोनों पूरी शक्ति से पश्चिम दिशा की ओर दौड़ पड़े, लेकिन नीचे उतरते छाताधारी सैनिकों की दृष्टि उन पर पड़ चुकी। उन्होंने कहा, वे रहे दोनों छोकरे, शायद समुद्र की ओर भाग रहे हैं, खत्म कर दो इन्हें। छाताधारी सैनिकों ने RAM-RAHIM पर फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग के साथ साथ छाताधारी सैनिकों ने दस्ती बमों का भी प्रयोग किया। राम बोला, मौत बहादुरों के सामने ही घुटने टेकती है रहीम, हिम्मत मत हारो, लहराते हुए दौड़ो रहीम, वरना बचना असंभव है। रहीम ने कहा, लेकिन वे तो दस्ती बमों का भी प्रयोग कर रहे हैं। तभी कुछ सैनिकों ने नीचे से RAM-RAHIM पर फायरिंग की। राम ने कहा, रहीम बचो। रहीम बोला, उफ, इन कमबख्तों को भी इसी समय सामने आना था। वे वही छाताधारी सैनिक थे जो धरती पर पहुंचने के पश्चात उन्हीं की खोज में आगे बढ़ रहे थे, लेकिन उन पर दृष्टि पड़ते ही RAM-RAHIM ने इधर-उधर खड़े पेड़ों की ओट में छलांग लगा दी थी। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।